इस वीडियो में हम समझेंगे हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट। जैसा कि हम जानते हैं कि बैटरी या सेल electrical energy के सोर्स होते हैं। बैटरी में केमिकल रिएक्शन होने के कारण बैटरी के दोनों टर्मिनल पे पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है। टर्मिनल के बिटवीन पोटेंशियल डिफरेंस के कारण इलेक्ट्रॉन्स एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल की ओर फ्लो करते हैं, जिससे करंट बनता है। किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में हर एक कंपोनेंट रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, लेकिन कोई ऐसा इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस क्रिएट करता है उसे हम रेजिस्टर कहते हैं। जब इलेक्ट्रॉन रेजिस्टर में फ्लो करते हैं तब वो रेजिस्टर के एटम्स के साथ कोलाइड करते हैं। इस कोलिजन के कारण एटम्स वाइब्रेट होने लगते हैं। जितना ज्यादा कोलिजन उतने ही एटम्स वाइब्रेट होते हैं। इस वाइब्रेशन के कारण काइनेटिक एनर्जी बनती है और ये काइनेटिक एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है। इस हीट एनर्जी के कारण conductor का टेम्परेचर इंक्रीज होने लगता है। इस फेनोमेनन को हम हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट कहते हैं। हीट को हम कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसे हम जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग के नाम से भी जानते हैं। इसमें H हीट है, I current, R resistance और T टाइम है। Joule's law of heating implies that first, heat current square के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। सेकंड, हीट रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। थर्ड, हीट टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Thanks for watching. If you like this video, please like and subscribe our channel.